तो क्या हाल चाल है भाई, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ iQOO Z6 Lite और इसकी मैं आपको काफ़ी सारे tips and tricks बताने वाला हूँ। तो अगर आपने ये मोबाइल खरीदा है या खरीदने की सोच रहे हो ना, तो यार ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होने वाला है। और इसके अंदर जो tips and tricks मिलते हैं वो आपको अदर्स मोबाइल के अंदर नहीं देखने को मिलते हैं। जो यहाँ पे बीस तीस हज़ार रुपये के मोबाइल फ़ोन्स आते हैं उससे भी कई गुना ज़्यादा यहाँ पे tips and tricks बताते हैं। और मैं ये भी बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर कि यार अगर आपको यहाँ पे गूगल डायलर मिलता है, आपको पता होगा, तो आपको किसी की भी कॉल वगैरह करते हो तो अगले वाले को पता चल जाता है यहाँ पे कि आपकी कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है, तो इसको ऑफ कैसे करना है और ये भी सभी चीज़ें बताने वाला हूँ। और काफ़ी अच्छी अच्छी और भी tips and tricks बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, तभी आपको अच्छी तरह से समझ में आने वाले हैं। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के करते हैं वीडियो को स्टार्ट और आपको बताते हैं काफ़ी सारे tips and tricks. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, जैसे कि आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर जाओगे तो यहाँ पे देखिए मिल जाएगा आपको डायनेमिक इफेक्ट्स, ये दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पे होम स्क्रीन एंड इंटरनिंग, यानी कि आप जब भी होम स्क्रीन के अंदर आते हो तो यहाँ पे कुछ नॉर्मल सा होता होगा। अभी देखिए कुछ इस तरह से, तो आप चाहते हो मुझे ऐसे करना है तो ऐसे कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। देखिए ये देखिए, और भी यहाँ पे ये काफ़ी तगड़ा मिलने वाला है। देखिए जब भी आप स्क्रीन को अनलॉक करोगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये चीज़ें आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। और मैं अगर बैक लेके चलूँ आपको तो यहाँ पे देखिए फेशियल रिकॉग्नाइजेशन, यहाँ पर क्या है, जैसे कि अभी यहाँ पे लॉक लगा हुआ है, जब भी आप फेस को अनलॉक करते हो तो यहाँ पे लॉक का ऑप्शन आ जाता है। पर दोस्तों आप चाहते हो कि यार मुझे इस लॉक को हटाना है, मतलब मुझे लॉक पसंद नहीं है, तो दोस्तों आप यहाँ पर स्माइल कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगता है जब भी आप लॉक खोलोगे, या फिर आपको कुछ और करना है तो ये देखिए कुछ इस तरह से शो होता रहेगा। तो जो आपको अच्छा लगता है उसको ऐसे कर लेना है और यहाँ से अप्लाई कर लेना है। और अगर बैक जाओगे तो चार्जिंग एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप चार्ज लगाते हो तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता होगा आपको। तो आप चाहते हो मुझे ऐसे करना है या फिर ऐसे करना है, आपको जैसे भी रखना है, देखिए ये भी काफ़ी अच्छा लगता है। ये देखिए आपको जो भी रखना है वो यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको पता होगा आपके जो गूगल डायलर मिलता है, मतलब कि यहाँ पर आप किसी के पास भी कॉल करोगे तो अगले वाले को पता चल जाता है कि आप उसकी कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे एक आवाज़ आ जाती है कि your call has been recorded. तो आप चाहते हो कि मुझे इस कॉल को, आवाज़ को बंद करना है, तो आप कैसे कर सकते हो, वो काफ़ी अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको यहाँ पे प्रेस करना है star hash star hash double five double six double eight hash star hash star. ये देखिए अब यहाँ पे कुछ इस तरह से आ चुका है। अब यहाँ पे इसको अब अनेबल कर लेना है, ओके करना है और सेट now पे जाइए और यहाँ पे फ़ोन कर लीजिए, ठीक है। अब आपका जो गूगल डायलर है वो हट चुका है, आप आसानी से यहाँ पे रिकॉर्डिंग, ये देखिए गूगल डायलर हट चुका है और यहाँ पे आसानी से आप रिकॉर्डिंग कर पाओगे। अगर आपको रिकॉर्डिंग करनी है तो अगले वाले को पता नहीं चलेगा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, अगर आपको किसी की रिकॉर्डिंग करनी है तो आप यहाँ से आसानी से रिकॉर्ड कर पाओगे। और दोस्तों अगर ये फीचर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आपको फिर से गूगल डायलर ही करना है तो सेम वही प्रोसेस करनी है आपको, स्टार हैच, एक बार और देख लीजिए आप, star hash Double five double six double eight hash star hash star, ये देखिए वापस ऐसे करना है, इसको बंद कर देना है, ये ओके हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए वापस गूगल डायलर आ चुका है, ये देखिए। तो आप कुछ इस तरह से पूरा यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो, आपको जो भी पसंद है वो यहाँ पर रख लेना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप एक साथ में दो ऐप्स को यूज़ करना चाहते हो, यानी कि आप सोच रहे होंगे कि मुझे यार यहाँ पे व्हाट्सएप भी चलाना है और इंस्टाग्राम भी साथ में चलानी है, या फिर यूट्यूब पर वीडियोज़ भी देखने हैं और यहाँ पे साथ में चैटिंग भी करनी है, तो ये सब चीज़ें आप कैसे कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये यूट्यूब ओपन कर लिया मैंने, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थ्री फिंगर से ऐसे ऊपर लेके जाना है, ठीक है। और अब जैसे कि मैं मैसेज ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे, तो अब यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पे मैसेज भी कर सकते हो और यूट्यूब की वीडियो भी चलती रहेगी। और यहाँ पे आप मैसेज वगैरह करना चाहो, मतलब किसी भी ऐप्स के अंदर, तो यहाँ पे ऐसे मैसेज भी कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ आपको मिल जाती है, अगर आप चाहो तो इसको कर सकते हो। और बड़ा छोटा करना चाहते हो, जैसे यूट्यूब को बड़ा कर लेना है, मैसेज छोटा हो चुका है, मैसेज वाले को बड़ा कर लीजिए, यूट्यूब यहाँ पे छोटा हो चुका है। तो आपको जैसे भी रखना है इन सभी को रख सकते हो और यहाँ पे एक साथ में दो ऐप्स को यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे नीचे अगर यूट्यूब करना है पूरा तो ऐसे नीचे कर दीजिए, पूरा यूट्यूब आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप मतलब वीडियो कॉल करना चाहते हो व्हाट्सअप या यहाँ से कॉल वगैरह के अंदर वीडियो कॉल करना है आपको डायरेक्ट वीडियो कॉल, तो वहाँ पर आपको पता होगा कोई भी फिल्टर वगैरह यूज़ नहीं कर सकते, वहाँ पर थोड़े काले से लगते हो आप। पर यहाँ पे इंस्टाग्राम वगैरह के अंदर, स्नैपचैट वगैरह के अंदर तो आप मतलब फिल्टर लगा के गोरे हो जाते हो, पर आप व्हाट्सअप वगैरह पर भी गोरा होना चाहते हो तो यार आपके आईक्यू ने एक बहुत ही तगड़ी ट्रिक दिया आपको। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर, सबसे नीचे जाना है, ठीक है। नीचे जाने के बाद ये देखिए यहाँ पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। और ये देखिए face BT for video call, इसके ऊपर आपको जाना है और यहाँ पे कॉल कॉन कर लेना है। मतलब अभी आपको अगर फ़ोन के अंदर करना है तो फ़ोन कॉन कर लीजिए, और अगर दूसरे ऐप्स के अंदर करना है तो जैसे मोर के ऊपर जाइए और ये व्हाट्सअप, वाइबर जो भी आपको करना है उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों आप काफ़ी अच्छे लगोगे, ब्यूटीफुल लगोगे, हैंडसम लगोगे, अगले वाले को काफ़ी पसंद आ जाओगे। तो एक बार यार ज़रूर ट्राई कर सकते हो अगर आपको थोड़ा बहुत गोरा दिखना है तो ये भी आपके आईक्यू ने काफ़ी अच्छा फीचर दिया है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप इधर करते हो, ये देखिए यहाँ पे गूगल आ जाता है और यहाँ पे कुछ भी तस्वीरें वगैरह आ जाती है। अगर कोई पास में फैमिली मेंबर वगैरह बैठा रहता है तो कोई भी तस्वीरें वगैरह आ जाती है। पर आप चाहते हो मुझे इसको बंद करना है, मतलब ऐसे करूँ तो यहाँ पे गूगल नहीं शो होना चाहिए, मुझे जब भी सर्च करना होगा मैं यहाँ पे सर्च कर लूँगा। तो इसको बंद करने के लिए आपको इसे स्क्रीन के ऊपर टैप करके रखना है और ये देखिए नीचे होम सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर जाना है और यहाँ पे देखिए गूगल डिस्कवर, इसको बंद कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे जाओगे तो ये देखिए यहाँ पर आप अब यहाँ पे गूगल नहीं आएगा, ये देखिए। तो इसको भी आप अपनी मर्जी से बंद कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ जो आपका iQOO Z6 Lite है इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलती है। तो उनको ऑन कैसे करना है, 90 हर्ट्ज पे कैसे करना है, 60 हर्ट्ज पे कैसे करना है और उनका असली मतलब क्या है, पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको जाना है सिंपली सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर जाने के बाद ये देखिए यहाँ पे डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, ठीक है ना, इसके ऊपर आपको जाना है। अब यहाँ पे जाओगे तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाता हूँ एडेप्टिव ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाएगा, ये देखिए मतलब कि आपको ऑटोमेटिक ऑन ऑफ यहाँ पे कम ज़्यादा होती रहेगी ब्राइटनेस, तो वो आप कर सकते हो। पर इससे एक थोड़ा सा नुकसान है, जैसे कि आपको लगता है कि आपकी बैटरी थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है तो इसको आपको ऑफ रखना है, इससे बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। और अगर आप बुक्स वगैरह पढ़ते हो या पढ़ाई करते हो ऑनलाइन वगैरह, या अगर आप ज़्यादा चैटिंग वगैरह करते हो तो यहाँ पे आई, यहाँ पे जो दिख रहा है आई प्रोटेक्शन, इसको ऑन कर लेना। इससे क्या होगा, आपकी जो आँखें हैं वो ख़राब नहीं होंगी। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो अगर आप ज़्यादा मोबाइल का हैवी यूज़ करते हो। और यहाँ पे डार्क थीम, ये भी काफ़ी यूजफुल है, जैसे कि आप नाइट में मोबाइल को ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये देखिए डार्क थीम, इसको यहाँ पे ऑन कर लेना है। अब आपका जो पूरा मोबाइल है ब्लैक हो चुका है, मतलब यहाँ पे नाइट वगैरह के अंदर आपको ये कर लेना है, जिससे आपकी बैटरी भी ड्रेन कम होगी और यहाँ पे मोबाइल भी काफ़ी अच्छा लगता है, तो इसको भी आप ऑन कर सकते हो। और अगर नीचे जाओगे यहाँ पे स्क्रीन कलर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसी भी आपको कलर की स्क्रीन रखनी है, प्रोफेशनल, स्टैंडर्ड या ब्राइट, जो भी रखना है आप अपनी मर्जी से रख सकते हो। और अगर बैक जाओगे तो यहाँ पे फ़ॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज, मतलब कि जो आपकी फ़ॉन्ट है, जो भी लिखा रहता है मोबाइल के अंदर, उसकी आप साइज़ बढ़ा सकते हो। देखिए जितनी भी बड़ी करनी है आप ये देखिए कर लीजिए। और ये डिस्प्ले की साइज़ बढ़ाना चाहते हो, जो डिस्प्ले मैसेजेस वगैरह दिखते हैं हमको, वो भी आप बड़ी या छोटी कर सकते हो देखिए। और अगर बैक जाओगे यहाँ पे तो यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आपके जो भी लिखा हुआ रहता है उनकी स्टाइल को आप चेंज कर सकते हो। ये देखिए अभी डिफ़ॉल्ट है, क्लासिक फ़ॉन्ट्स। और अगर आपके पास इंटरनेट है तो डाउनलोड मोर के ऊपर जाइए और यहाँ पे और भी काफ़ी सारे यहाँ पे फ़ॉन्ट्स आप डाउनलोड कर सकते हो, जिनसे आपका जो लुकिंग है, आपका मोबाइल जो है काफ़ी अलग लगने लग जाएगा। तो चलिए अब बताता हूँ जो मैंने आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का बताया था, यहीं पर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर ही ये देखिए स्टेटस बार के आप नीचे देख सकते हो स्क्रीन रिफ्रेश रेट्स, इसके ऊपर जाना है। और यहाँ पे देखिए स्मार्ट स्विच है, मतलब ऑटोमेटिक कम ज़्यादा हो जाती है, जिससे आपका मोबाइल जो है मतलब कभी कभी आपका आपको लगता है कि स्लो चलता है, वो इसी की वजह से चलता है। तो इसका क्या मतलब है, sixty hertz, ninety hertz and one twenty hertz. अगर आप 120 हर्ट्ज़ पे रखते हो तो आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलता है, काफ़ी तगड़ा चलता है। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको 120 हर्ट्ज़ पे रखनी है। पर इसका जो नुकसान है वो ये है कि इससे बैटरी थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है, आपका मोबाइल बैटरी बहुत ही जल्दी खा लेगा पूरी यहाँ पे। तो यहाँ पे इसका थोड़ा नुकसान है, 90 हर्ट्ज़ पे भी काफ़ी ड्रेन होती है, पर 60 हर्ट्ज़ पर आपकी जो बैटरी है बहुत ही कम ड्रेन होती है। तो आपको कोई ज़रूरी काम करना है तो 90 हर्ट्ज़ ही 120 हर्ट्ज़ पे रख लीजिए। नॉर्मल अगर आपको यूज़ करना है तो 60 हर्ट्ज़ पे रख लीजिए। अगर आपको लगता है आपके मोबाइल की बैटरी ड्रेन ज़्यादा होती है तो 60 हर्ट्ज़ पे रखना है। अगर आपको बैटरी की कोई परवाह नहीं है तो आपको 120 हर्ट्ज़ पे ही रखना है। और दोस्तों यहीं पर अगर बैक जाओगे आप तो मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए स्टेटस बार, यानी कि आप यहाँ पे ऊपर बैटरी के परसेंटेज वगैरह शो कराना चाहते हो तो वो कैसे करा सकते हो। देखिए डिस्प्ले एंड यहाँ पे इसको कर लेना है, ये देखिए ऊपर यहाँ पर बैटरी के परसेंटेज शो होने चुके हैं। और यहाँ पे जो display real time network speed, इसका मतलब ये है कि आप इंटरनेट चलाते हो तो इसको ऑन करने से आपकी जो इंटरनेट की स्पीड है वो यहाँ पे शो होती रहेगी कि कितनी एमबी पर सेकंड आपका जो इंटरनेट है वो चल रहा है। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे डिस्प्ले जो आपके ऊपर दिखती रहेगी कि आपका जो इंटरनेट कितने एमबी पर सेकंड चल रहा है। और ऊपर देखिए नोटिफिकेशन मेथड, जैसे कि अभी नोटिफिकेशन आया हुआ है सेटिंग्स के अंदर, तो यहाँ पे सेटिंग्स का लोगो है, पर आप चाहते हो मुझे नंबर्स के अंदर शो कराना है तो ये देखिए नंबर्स के अंदर शो हो जाएगा। तो आप अपनी मर्जी से इन चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हो, नंबर्स के अंदर चाहिए, आइकन्स के अंदर चाहिए, या आपको बैटरी के परसेंटेज दिखाने हैं नहीं दिखाने हैं, वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे कस्टमाइज ऑन ऑफ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपको hot apps and hot games का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे, ये मतलब ये अच्छे नहीं लगते यहाँ पे, गंदे लगते हैं देखिए।
फालतू की चीज़ें लगती है, तो इसको आप हटाना है, आप हटाना चाहते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि इनको डिलीट वगैरह नहीं कर सकते आप। ये देखिए सिर्फ रिमूव का ऑप्शन आएगा, पर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ये देखिए hot apps and hot games, यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो डिलीट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो आप इनको हटाना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे देखिए hot apps and hot games, इसको ऑफ कर लेना है। अब मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए हट चुके हैं यहाँ से भी और यहाँ से भी हट चुके हैं। तो आप कुछ इस तरह से इन चीज़ों को हटा सकते हो। अगर आप इन चीज़ों से परेशान हो, अच्छे नहीं लगते मोबाइल के अंदर, तो यहाँ से कुछ इस तरह से इनको हटा लेना है। चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशन आता है, ठीक है ना, यहाँ से कोई भी नोटिफिकेशन आ जाता है जैसे कि यहाँ पे, तो आप उसको क्लियर कर देते हो तो वो क्लियर हो जाता है। पर आपको लगता है कि यार कोई इंपॉर्टेंट मैसेज हमसे गलती से क्लियर हो चुका है और मुझे उसकी पूरी डिटेल चाहिए एक महीने की, कि यार मेरा कब मैसेज आया था, किसका मैसेज आया था, कब किसी ने फ़ोन पे किया था, कब किसका इंस्टाग्राम पर मैसेज आया था, तो आप पूरी डिटेल देख सकते हो इन सभी चीज़ों की। तो उसके लिए आपको सिंपली जाना है सेटिंग्स के अंदर और इसको एक बार ऑन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इसको यहाँ पे सॉरी ये देखिए नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। ये अब ऑन हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, आप यहाँ से क्लियर भी कर दोगे तो यहाँ पे आपकी पूरी हिस्ट्री मौजूद रहेगी कि आपका कौन सा नोटिफिकेशन कब आया था, किस टाइम आया था, किसका नोटिफिकेशन आया था, पूरी डिटेल यहाँ पे मौजूद रहेगी। तो इसको आप जरूर ट्राई कर सकते हो। बार बार आपको इतनी दूर यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप यहाँ पे डायरेक्ट देखिए इसे नीचे करना है, हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे हिस्ट्री तक पहुँच जाओगे। तो ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकता है फ्यूचर के अंदर। तो यार इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि यार आपको लगता है कि जो आपकी आईक्यू की यहाँ पे आवाज़ है वो कम है, मतलब आपने पूरी बढ़ा रखी आवाज़ को, फिर भी अगर आपको लगता है कि हमारे मोबाइल की आवाज़ कम है तो आप आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो। यहाँ पे एक अच्छी ट्रिक बताता हूँ, इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर देखिए साउंड का ऑप्शन मिल रहा है आपको, साउंड के ऊपर जाना है और सबसे नीचे जाना है ईयर कस्टमाइज, ये देखिए ईयर कस्टमाइज के ऊपर क्लिक कर लेना है और इसको ऑन कर लेना है। अब यहाँ पे देखोगे अंडर थर्टी ईयर ओल्ड, यहाँ पे थर्टी, तो आप मुझे पता है तीस साल के नीचे होंगे, पर आपको क्या कर लेना है, अबाउट सिक्सटी ईयर ओल्ड कर लेना है। इससे क्या होगा, मोबाइल को लगेगा कि आप कम से कम साठ साल के ऊपर हो, तो ये जो आवाज़ देगा आपको वो काफ़ी लाउड देगा, काफ़ी तेज़ देगा, जिससे आपके काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। अगर आपको लगता है आपके मोबाइल की आवाज़ कम है तो इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हो दोस्तों, इससे आपकी आवाज़ काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे अबाउट सिक्सटी ईयर ओल्ड करके एक बार ज़रूर ट्राई कर लेना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट से रिलेटेड बता देता हूं। जैसे कि आप यहां पे पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पर मैं आपको एक तरीका बताता हूं। जैसे कि आप थ्री फिंगर से ऐसे करते हो, ठीक है ना, तो स्क्रीनशॉट आ चुका है। तो यहाँ पर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक लंबा स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो, जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए जितना भी लंबा स्क्रीनशॉट लेना है आप ले सकते हो। ये देखिए, तो मैं इसको सेव करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मैंने एक ही फ़ोटो के अंदर इतना लंबा स्क्रीनशॉट ले लिया है, आप देख सकते हो। देखिए तो कुछ इस तरह से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों। ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है आपको। अगर आपको एक लंबा स्क्रीनशॉट लेना है तो आप एक ही फोटो के अंदर इतना लंबा स्क्रीनशॉट ले पाओगे। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप जैसे ऊपर ये देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो वाईफाई वगैरह ऑन करते हैं हम, तो यहाँ पे ब्लू लाइट के मतलब ब्लू कलर हो जाता है। ये देखिए ब्लूटूथ वगैरह का रोटेट वगैरह का ब्लू कलर हो चुका है। पर आप चाहते हो मुझे ब्लू कलर अच्छा नहीं लगता, मैं मेरी मनपसंद का कलर यहाँ पे करना चाहता हूँ, तो आप बिल्कुल कर सकते हो। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जाने के बाद ये देखिए यहाँ पे लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर और यूआई कलर के ऊपर जाना है। और जैसे यहाँ पे ग्रीन कर लेता हूँ मैं, ठीक है ना, ऊपर यहाँ पे ग्रीन कर लिया मैंने और ये देखिए ऊपर ग्रीन हो चुका है, ये देख सकते हो यहाँ पे सब कुछ ग्रीन हो चुका है। और आप अपनी मर्जी से दूसरा कलर करना चाहते हो, जैसे कि ब्राउन कर लीजिए, और भी यहाँ पे काफ़ी सारे कलर्स हैं, तो आप इनमें से कलर चूज़ कर सकते हो। जो भी आपका फेवरेट कलर है वो यहाँ पे ऊपर कर लेना है। ये देखिए वापस ब्लू हो चुका है। और अगर बैक जाओगे तो यहाँ पे देखिए लॉक स्क्रीन सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे add text on lock screen, वैसे तो और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है, जैसे कि left shortcut and right shortcut, यानी कि हम मोबाइल को जब स्क्रीन के लॉक लगा रहता है, मैं दिखाई देता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पे देख सकते हो, नीचे दिख रहा होगा, ये देखिए यहाँ पे ऐसे करते हो तो डायरेक्ट आपका जो कॉल वाला ओपन हो जाता है और इधर से करोगे तो कैमरा वाला ओपन हो जाता है। पर आप चाहते हो कि मुझे यहाँ पे अपनी मर्जी से रखना है तो वो भी आप रख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे जाना है और यहाँ पे देखिए डिवाइस कंट्रोल पे जाना है और ये देखिए वॉलेट रखना है, कैमरा रखना है, जो भी आपको रखना है रख सकते हो, फ़ोन रखना है वो अपनी मर्जी से यहाँ से रख सकते हो। पर जो मैं बताने वाला हूँ वो देखिए add text on lock screen, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो, अपना नेम, अपने दोस्त का नेम, अपनी गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, किसी का भी नेम लिख सकते हो। और जो भी नेम लिखोगे आप यहाँ पर वो आपकी जो लॉक स्क्रीन है उसके ऊपर यहाँ पे शो हो जाएगा। जो भी यहाँ पे नेम है वो लॉक स्क्रीन है उसके ऊपर शो होता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके फ़ायदे के लिए एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर क्या करना है, अपने दोस्त या किसी अपनी फैमिली मेम्बर के नंबर लिख देने हैं, क्योंकि अगर आपका बाई चांस कभी मोबाइल गुम हो जाता है तो कोई अच्छा इंसान होगा तो वो आपको कॉल करके बता देगा कि भाई आपका मोबाइल हमारे पास है। तो यहाँ पर उसको आसानी से, मतलब ऐसे तो नंबर तो मिलेंगे नहीं क्योंकि आपके मोबाइल के लॉक रहेगा तो अगले वाले को पता नहीं चलेगा कि भाई कौन है। तो आप यहाँ पे नंबर लिख दीजिए अपनी फैमिली मेम्बर के, इससे आपके काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है फ्यूचर के अंदर। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपका कोई दोस्त आपसे मोबाइल मांगता है कि भाई मुझे एक मोबाइल चाहिए, थोड़ी देर के लिए यूट्यूब देखना है या फिर मुझे सिर्फ कॉल करनी है, तो आप चाहते हो कि यार मैं उसको दे दूं, मना भी नहीं कर सकता, पर आपको डर है कि यार वो कॉल के बोल के कोई मेरी पर्सनल चीज़ ना देख ले, कोई मेरी प्राइवेसी चीज़ ना देख ले, या कोई आपके बच्चे मांगते हैं कि मुझे सिर्फ यूट्यूब देखना है, पर आपको डर है कि यूट्यूब के बहाने कुछ और ना कर ले। तो इसके लिए मैं बहुत ही अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ आपको। इसके लिए आपको जाना है सिंपली सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर जाओगे तो नीचे जाना है, ठीक है। नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा सिक्योरिटी का ऑप्शन, ये देखिए सिक्योरिटी के ऊपर जाना है और यहाँ पर देखिए स्क्रीन के लॉक लगा सकते हो, fingerprint, face lock, smart lock, ये आप अपनी मर्जी से कर सकते हो। पर मैं जो बताने वाला हूँ वो देखिए ऐप पिनिंग सबसे नीचे, और इसको ऑन कर लेना है।
ये देखिए ऑन हो चुका है, ठीक है ना। अब यहाँ पे जब ऑन होगा तो इसका मतलब क्या है, जैसे कि मैं यहाँ इसके कॉल के लिए किसी ने मांगा है तो यहाँ पे जाना है, थ्री डॉट जो रिसेंट ऐप्स वाला है इसके ऊपर क्लिक करना है, इसको ऐसे प्रेस करके रखना है और ये पिन कर लेना है इसको, ठीक है। ये पिन हो चुका है। अब अब यहाँ पे आप बैक वगैरह नहीं जा सकते, देखिए बैक जाना चाहो यहाँ पे देखिए, ये देखिए आप नहीं जा सकते। पर अगर आपको बैक जाना है तो आपको जो यहाँ पे बैक बटन और जो रिसेंट ऐप्स वाला बटन है इनको साथ में प्रेस करके रखना है। और प्रेस करके रखने से नहीं खुलेगा जब तक आप लॉक को नहीं खोलोगे। ये देखिए लॉक खोलोगे तभी ये खुलने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है, क्योंकि अगर वो दूसरी चीज़ छेड़ेगा तो यार आपको पता चल जाएगा कि यार ये मतलब दूसरी चीज़ पूछ रहा है, तो जाहिर सी बात है कि ये बाहर आ रहा है आपके। तो आप ऐसे ट्राई कर सकते हो, जब तक आप लॉक नहीं खोलोगे तब तक वो ऐप को अनपिन नहीं कर पाएगा। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपने देखा होगा काफ़ी लोगों के मोबाइल्स के अंदर जब भी उनके पास कोई कॉल आता है तो उनकी जो फ्लैश लाइट है वो ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाती है। तो आपके मोबाइल के अंदर ये सब कुछ कैसे होगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली सेटिंग्स के अंदर जाना है, सबसे नीचे जाना है और ये देखिए शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी के अंदर जाना है फिर से, और यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको फ्लैश नोटिफिकेशंस एंड इसको ऑन कर लेना है। अब यहाँ पर देखोगे तो ये ऑन हो चुका है और यहाँ पे अब कोई भी कॉल आएगा आपके पास तो आपकी जो फ्लैश लाइट है ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होने लग जाएगी। अगर आपका जो मोबाइल है मतलब साइलेंट रहता है फिर भी आपकी जो लाइट है वो ऑन ऑफ होने लग जाएगी, जिससे आपसे वो आपको पता चल जाएगा कि आपके पास कॉल आ रही है। तो इसको भी आप अगर आपको अच्छा लगता है फीचर तो ज़रूर ऑन या ऑफ कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि यार आपको पता होगा आपका जो मोबाइल है काफ़ी अच्छा एकदम आईफोन की लुकिंग देता है और आप चाहते हो कि मुझे ये जो नीचे के बटन्स वगैरह है इनको हाइड करना है, मतलब पूरा एकदम आईफोन की तरह बनाना है। तो इसके लिए आपको सिंपली सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे जाने के बाद सबसे नीचे जाना है और ये देखिए सिस्टम, यहाँ पे इसके ऊपर जाना है, सिस्टम नेविगेशन के ऊपर चले जाना है और यहाँ पे गेस्चर्स एंड नेविगेशन कर लेना है, ठीक है। अब देख सकते हो नीचे बटन्स वगैरह हाइड हो चुके हैं, आप देख सकते हो। अब अगर आपको बैक वगैरह जाना है तो कुछ इस तरह से करोगे बैक चला जाएगा, कुछ इस तरह से करोगे बैक चला जाएगा। और होम स्क्रीन पे जाना है, ऐसे होम स्क्रीन पे जाओगे और जो रिसेंट ऐप्स वगैरह देखने हैं तो ऐसे करके रखना है, रिसेंट ऐप्स आ जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको मिल जाता है। और यहाँ पर आप इन लाइन को हाइड करना चाहते हो, इस लाइन का मतलब ये है कि जैसे आप इधर करते हो, ये देखिए यहाँ पे कुछ शो होता है, मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे कुछ शो हो रहा होगा। तो अगर आप इस लाइन को ऑफ कर देते हो, जैसे कि यहाँ पे ये देखिए हाइड बॉटम बार, ये लाइन भी हाइड हो चुकी है। अब अगर आप ऐसे करोगे तो ये देखिए लाइन वगैरह कुछ नहीं है, तो आप इसको भी हाइड कर सकते हो। आपको लगता है कि नहीं यार मुझे तो पूरा ही हाइड करना है, तो इस लाइन को भी आप कुछ इस तरह से हटा सकते हो। और वापस बटन करने हैं तो थ्री बटन्स के ऊपर करना है। और जैसे कि अभी लेफ्ट हैंड के अंदर है बैक बटन वगैरह, आप राइट हैंड है तो आप राइट हैंड के अंदर कर लीजिए। देखिए बटन्स वगैरह बैक बटन राइट हैंड के अंदर आ चुका है। तो इन चीज़ों को आप अच्छी तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हो। और यहीं पर आ चुके हैं तो मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर आपको अपना मोबाइल जो है फॉर्मेट करना है, हार्ड रीसेट करना है, तो आपको सिंपली यहीं पर सिस्टम के अंदर ही ये देखिए रीसेट ऑप्शंस का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे इरेज ऑल डाटा पे जाना है। इरेज ऑल डाटा करोगे तो यहाँ पे इरेज ऑल डाटा जो आपका पिन लगाना है, जो भी पासवर्ड है और आपका जो पूरा भी मतलब डाटा है पूरा उड़ जाएगा, मोबाइल फॉर्मेट हो जाएगा, हार्ड रीसेट हो जाएगा। पर उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ दोस्तों, अगर आपको इसकी जीमेल आईडी याद नहीं है ना तो पहले आपको जीमेल आईडी याद रखनी होगी, नहीं तो आपकी अगर वापस अनलॉक होगा तो आपकी जीमेल आईडी मांग लेगा।
और अगर आपको वो याद नहीं रहेगी तो खुलाने के लिए पैसे लगेंगे, तो पहले इसकी जीमेल आईडी हटा लीजिए। और अगर आपको जीमेल आईडी याद है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आप यहाँ पे अपने मोबाइल को फॉर्मेट भी कर सकते हो। तो यार दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे वीडियो को समाप्त करूँ, पर उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकती है। और अगर आपको इसके और भी हिडन फीचर्स जानने हैं ना तो आप मुझे कॉमेंट कर दीजिए, मैं और अलग से वीडियो आपके लिए बना दूंगा, क्योंकि इसके अंदर जो हिडन फीचर्स मिलते हैं और भी काफ़ी सारे ऐसे ऐसे हिडन फीचर्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, पर वीडियो थोड़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं आपको आखिरी का हिडन फीचर बताता हूँ। तो इसके लिए आपको आ जाना है, यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर ही जाना है, सबसे पहले सबसे नीचे जाना है और ये देखिए digital wellbeing and parental control, इसके ऊपर जाओगे, शो your data के ऊपर जाइए और यहाँ पे देखोगे आप यहाँ पे 19 मिनट के लिए मैंने मोबाइल को यूज़ किया है आज के दिन में और 9 बार अनलॉक किया है। 9 बार अनलॉक का मतलब जैसे हम बटन को प्रेस करके अनलॉक करते हैं ना, उसको बोलते हैं 9 बार, मतलब मैंने 9 बार किया है। तो आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखिए कि आपने पूरे दिन में कितनी बार अनलॉक किया और नोटिफिकेशन जो आया है वो सिर्फ एक आया है, क्योंकि मैंने सिम कार्ड वगैरह नहीं डाल रखा है। तो आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखिए कि मतलब कितने नोटिफिकेशन आते हैं। और यहाँ पे जब इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे ये भी बताएगा कि आपने क्या क्या यूज़ किया, जैसे मैंने सेटिंग्स यूज़ किया है, फ़ोन यूज़ किया है। तो आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखिए कि आपका जो कीमती समय है आप कहाँ पर बिता रहे हो। और यहाँ पर एक दिन की नहीं, पूरी एक महीने की डिटेल भी आप देख सकते हो। देखिए यहाँ पे इस 16 मिनट यूज़ किया है, तो आप यहाँ पे पूरी डिटेल में इन चीज़ों को आप देख सकते हो। तो यार दोस्तों अगर आपको ये कुछ अच्छा फीचर लगा तो आप ये वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों आपको इन हिडन फीचर्स में से सबसे अच्छा कौन सा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो लाइक ज़रूर कर देना। और जो सबसे ज़रूरी बात, अगर आपका iQOO Z6 Lite से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही यूजफुल वीडियोस हमारे चैनल पर हर दिन लाते रहते हैं। तो मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।